Hey guys, welcome to the 13th lecture of the chapter Photosynthesis in Higher Plants. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन के बारे में, जिसे हम साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। तो चलो लेक्चर शुरू करते हैं। चलिए तो बात करते हैं साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन की। हमने कहा साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन को साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी कहा जाता है। अब साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन पढ़ाने से पहले मैं थोड़ा नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, जिसे non cyclic electron transport system भी कहा जाता है, इसके बारे में कुछ चंद बातें याद दिलाना चाहूंगा आपको। याद करो, जब हम नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन पढ़ रहे थे तब मैंने आपको कहा था कि it occurs in thylakoid membrane. Non cyclic photophosphorylation कहाँ होता है? थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में। दोनों PS1 और PS2 functional होते हैं। PS1 और PS दोनों फोटोसिस्टम। याद करो, फोटोसिस्टम 1 से इलेक्ट्रॉन निकलता है, NADP plus के पास जाता है। जो इलेक्ट्रॉन PS1 से निकला उस इलेक्ट्रॉन को बैलेंस कौन करता है? PS2। PS2 क्या करता है? PS1 के इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करता है, क्योंकि PS1 का इलेक्ट्रॉन चला गया NADP के पास, NADP plus के पास। और PS2 के इलेक्ट्रॉन को कौन बैलेंस करता है? वाटर का ब्रेकडाउन। जब वाटर का ब्रेकडाउन होता है तो उससे इलेक्ट्रॉन निकलता है, वो PS2 के पास चला जाता है, क्योंकि PS2 ने तो अपना इलेक्ट्रॉन PS1 को दे दिया। ठीक है, तो PS2 के इलेक्ट्रॉन को किसने बैलेंस किया? H2O ने, वाटर के ब्रेकडाउन में। एंड साथ ही साथ जब वाटर का ब्रेकडाउन होता है तो O2 भी रिलीज हुआ था। अब आपको याद हो ये O2 atmosphere में चला गया था, राइट। और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में जो हमें प्रोडक्ट मिला था वो था NADPH2 और ATP। वो ऑक्सीजन भी मिलता है एज अ बाई प्रोडक्ट, पर ये एटमॉस्फेयर में चला जाता है। बगल वाले घर में कोई कुकर चढ़ाया हुआ है, बार बार आपको छ, छ का आवाज आ रहा होगा बैकग्राउंड में, इग्नोर कीजिएगा, <laughs> यहाँ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो NADPH2 और ATP का फॉर्मेशन होता है, ठीक। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्लोरोप्लास्ट है, ये मैंने क्लोरोप्लास्ट बनाया। क्लोरोप्लास्ट का आपको पता है लिक्विड पार्ट को हम स्ट्रोमा कहते हैं और मेम्ब्रेनस पार्ट को हम ग्रेना कहते हैं, राइट। देखो ग्रेना में आपको क्या मिलेगा? Thylakoids, right, thylakoids. तो non cyclic photophosphorylation occurs in thylakoid membrane. Cyclic photophosphorylation भी होता है कहाँ? थाइलाकॉइड्स में। लेकिन देखिए कुछ कुछ थाइलाकॉइड जो होते हैं ना ग्रेना पार्ट में, यानी मेम्ब्रेनस पार्ट में, उनमें PS2 absent होता है। In some thylakoid PS2 is absent, only PS1 is functional. बात को समझ रहे हो?
कुछ कुछ थाइलाकॉइड्स में जो मेम्ब्रेनस पार्ट है ग्रेना, किससे बना है? Thylakoid consist of thylakoid. कुछ कुछ थाइलाकॉइड ऐसे होते हैं जिनमें PS2 होता ही नहीं है, PS2 absent होता है, तो सिर्फ PS1 functional होता है। ठीक है, तो याद करो नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन ऐसे थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में हो रहा था जिसमें PS1 और PS2 दोनों प्रेजेंट है। तो PS2 जो था वो PS1 के इलेक्ट्रॉन को बैलेंस कर देता था। PS1 से जो इलेक्ट्रॉन जाता था NADP plus के पास, याद करो फेरेडॉक्सिन और FNR से होते हुए FNR की मदद से वो इलेक्ट्रॉन जाता था। इस इलेक्ट्रॉन के जाने की कमी को, मतलब PS1 से इलेक्ट्रॉन चला गया ना, तो इसको बैलेंस तो PS2 कर देता था। याद करो नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में। लेकिन इसी ग्रेना में कुछ कुछ ऐसे थाइलाकॉइड है जिसमें PS2 है ही नहीं, PS2 है ही नहीं, तो PS1 के इलेक्ट्रॉन को कौन बैलेंस करेगा? अरे PS1 के इलेक्ट्रॉन को कौन बैलेंस करेगा? देखो how PS1 electrons are balanced, कैसे PS1 का इलेक्ट्रॉन बैलेंस्ड होता है, इसी के लिए हमें पढ़ना होगा। For that we will have to learn cyclic photophosphorylation, कि भैया सही में PS1 के इलेक्ट्रॉन को बैलेंस किया जाता है। PS1 का इलेक्ट्रॉन कैसे बैलेंस्ड होता है? जब किसी थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में सिर्फ एक ही फोटोसिस्टम प्रेजेंट है, फोटोसिस्टम 1, फोटोसिस्टम 2 है ही नहीं, तो फोटोसिस्टम 1 का इलेक्ट्रॉन कैसे बैलेंस हो रहा है? इसी चीज को जानेंगे हम साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन के अंदर, जिसे हम साइक्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। ठीक, तो चलो पढ़ते हैं साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन और जानते हैं कि ऐसे थाइलाकॉइड जिसमें PS2 absent होता है, सिर्फ PS1 functional होता है, तो how PS1 electrons are balanced. ठीक है, चलिए तो moving on to the next slide. चलो अब देखते हैं साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। हमने क्या देखा? हमने देखा कि in grana part of chloroplast some thylakoids has only PS1, no PS2। PS2 है ही नहीं, सिर्फ PS1 है। तो PS1 से जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी बैलेंसिंग कौन कराएगा, यही जानना है हमें साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में। अभी देखो पढ़ने में बड़ा मजा आएगा। थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन है हमारा, ठीक है, ये मैं थाइलाकॉइड है, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन, ओके। यहाँ PS1, सिर्फ PS1 काम कर रहा है, क्योंकि in grana part of chloroplast कुछ थाइलाकॉइड ऐसे हैं जिसमें सिर्फ PS1 होता है। तो ये हमारा क्या है, ग्रेना का एक थाइलाकॉइड ले लिया हमने, ठीक है, उस थाइलाकॉइड में हम थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन के अंदर आ गए, और ये ऐसा थाइलाकॉइड है ग्रेना का जिसमें सिर्फ फोटोसिस्टम 1 प्रेजेंट है, तो फोटोसिस्टम 1। अब बताओ ये जो हमारा थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन है इसके अंदर वाले रीजन को तो हम ल्यूमेन कहते हैं, और बाहर तो आपको पता है स्ट्रोमा प्रेजेंट होता है, बाहर स्ट्रोमा, ठीक है। अब देखिए रोशनी गिरी PS1 के ऊपर, ठीक है, लाइट गिरी, ठीक है, PS1 के ऊपर। PS1 ने क्या किया, लाइट को एब्जॉर्ब किया और PS1 से क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन टुचक करके निकलेगा, रिलीज होगा इलेक्ट्रॉन। ये इलेक्ट्रॉन जाएगा, याद करो PS1 जो हमारा फोटो सिस्टम है उसका प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है, iron sulphur protein, F E S, F E S, okay. अब ये FES क्या करेगा, इस इलेक्ट्रॉन को आगे भेज देगा फेरेडॉक्सिन FD के पास, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन चला गया FD के पास। अब आप याद कीजिए, जब मैं आपको नॉन Cyclic Photophosphorylation पढ़ाया था तब मैंने क्या कहा था कि FD से इलेक्ट्रॉन चला जाता है बाहर स्ट्रोमा में NADP के पास। याद करो, ये इलेक्ट्रॉन चला जाता है बाहर स्ट्रोमा में NADP के पास, ठीक। और इसमें मदद करता है कौन, NADP reductase. अरे जिसे हमने FNR कहा था, फेरेडॉक्सिन NADP reductase, ये क्या करता है, मदद करता है फेरेडॉक्सिन से NADP के पास इलेक्ट्रॉन पहुंचाने में। अब आप सोचो, ये इलेक्ट्रॉन अगर बाहर चला गया, PS1 से निकलकर बाहर चला गया स्ट्रोमा में NADP plus के पास, तो यहाँ देखो PS1 के साथ तो किसी वाटर का ब्रेकडाउन नहीं हो रहा, क्योंकि हमें पता है वाटर का ब्रेकडाउन होता तो उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकलता और PS1 के इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा कर देता, मगर आपको पता है PS1 के साथ वाटर का ब्रेकडाउन नहीं होता। साथ ही साथ यहाँ पे कोई PS2 भी नहीं प्रेजेंट है कि जब ये इलेक्ट्रॉन NADP plus के पास चला जाए तो PS1 के इलेक्ट्रॉन को कमी को पूरा करने के लिए कोई PS2 हो, क्योंकि हमने नॉन Cyclic Photophosphorylation में तो वही देखा था कि PS2 जो है वो PS1 के इलेक्ट्रॉन को कमी को पूरा कर देता है, बट यहाँ तो PS2 भी नहीं है, तो क्या होगा? सुनिए, ऐसे थाइलाकॉइड, ठीक है, जिसमें सिर्फ PS1 present होता है ना, इस थाइलाकॉइड में NADP reductase होता ही नहीं है। FD जो है ये अपना इलेक्ट्रॉन NADP के पास भेजता ही नहीं है, क्योंकि ऐसे थाइलाकॉइड में, ये जो थाइलाकॉइड है, ऐसे थाइलाकॉइड पे NADP reductase यानी कि FNR होता ही नहीं है। अब आपको मैंने अभी क्या कहा कि इलेक्ट्रॉन को FD से NADP के तक भेजने में काम आता है FNR का, NADP reductase का। अगर NADP reductase ही नहीं है तो क्या इलेक्ट्रॉन FD से NADP के पास जा पाएगा? नहीं जाएगा, राइट। तो इलेक्ट्रॉन अब ये कहाँ जाएगा FD से? ये इलेक्ट्रॉन FD से अब जाएगा साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास, जिसमें दो cytochrome, cytochrome B six and cytochrome F काम कर रहे हैं, ठीक है। तो या देखिए, ये ऐसे थाइलेकॉइड, ऐसे थाइलेकॉइड जिसमें सिर्फ पी एस वन होता है ना, ऐसे थाइलेकॉइड में क्या होता है, एन ए डी पी रिडक्टेज नहीं होता, एफ एन आर नहीं होता, तो एफ डी से बाहर स्ट्रोमा के तरफ इलेक्ट्रॉन जा ही नहीं पाता है, तो ये इलेक्ट्रॉन चला जाता है साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास। साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास जैसे ही इलेक्ट्रॉन आया, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को आगे भेज देता है प्लास्टोक्विनॉल के पास, ठीक है, पीक्यू के पास। याद करो पीक्यू के बारे में मैंने आपको नॉन Cyclic Photophosphorylation में एक बहुत ही शानदार बात बताई थी कि ये हाइड्रोजन कैरियर होते हैं। ये क्या करते हैं, पीक्यू के पास जैसी इलेक्ट्रॉन पहुंचता है, इलेक्ट्रॉन पहुंचा पीक्यू के पास, पीक्यू क्या करता है, इस इलेक्ट्रॉन के एनर्जी को यूटिलाइज करता है, एनर्जी यूटिलाइज करता है पीक्यू किसका, इस इलेक्ट्रॉन का, और स्ट्रोमा से एक प्रोटॉन को पंप कर लेता है, अंदर की तरफ ले आता है। स्ट्रोमा में तो बहुत सारे प्रोटॉन हैं, ठीक है, तो एक प्रोटॉन को पीक्यू ने क्या किया, पंप कर लिया। प्रोटॉन पंप किया, पंप करने में एनर्जी की जरूरत पड़ती है, तो पीक्यू के पास एनर्जी कहाँ से आया, इस इलेक्ट्रॉन से। जब तक इस पीक्यू के पास इलेक्ट्रॉन की एनर्जी नहीं आएगी तब तक पीक्यू इस प्रोटॉन को पंप ही नहीं कर पाएगा। तो जैसे ये इलेक्ट्रॉन गया पीक्यू के पास, पीक्यू को मिला ताकत, पीक्यू ने प्रोटॉन को लिया स्ट्रोमा से। अब आप एक चीज सुनिए, मैंने कहा पीक्यू ने इलेक्ट्रॉन के एनर्जी को यूज करके प्रोटॉन को पंप कर लिया। बहुतों के दिमाग में डाउट आया होगा कि अच्छा इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी कहाँ से आया, पीक्यू ने इलेक्ट्रॉन के एनर्जी को यूटिलाइज किया, इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी कहाँ से आया? तो कितनी बार मैंने बोला है इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी आया लाइट से। लाइट में होता है फोटोनिक एनर्जी, फोटोनिक एनर्जी जब लाइट गिरा था पी एस वन पे तभी तो ये इलेक्ट्रॉन निकला था, तभी तो, तो जब लाइट गिरा पी एस वन से इलेक्ट्रॉन निकला, तो इस इलेक्ट्रॉन के पास अब एनर्जी है। कौन सी एनर्जी? लाइट की एनर्जी, ठीक है। तो इसी एनर्जी को यूज करते हुए जब इलेक्ट्रॉन पीक्यू के पास जाता है तो पीक्यू क्या करता है, इलेक्ट्रॉन से एनर्जी को यूज करते हुए प्रोटॉन को टान लेता है, और पीक्यू जो है वो क्या कन्वर्ट हो जाता है पीक्यू एच टू में, राइट, पीक्यू एच टू प्लास्टोक्विनॉन। अब ध्यान से सुनिए, आपको पता है एक हाइड्रोजन किससे बना होता है, एक प्रोटॉन से एंड एक इलेक्ट्रॉन से, राइट। अब देखिए ये जो पी क्यू एच टू है ना, ये क्या करता है, साइटोक्रोम बी सिक्स एफ को पूरा का पूरा एक हाइड्रोजन देता है, पूरा का पूरा एक हाइड्रोजन देता है। ध्यान से सुनिएगा। But cytochrome B six, cytochrome जो कॉम्प्लेक्स है ना, वो बोलता है कि भाई मुझे पूरा का पूरा हाइड्रोजन नहीं चाहिए, मुझे तो बस इलेक्ट्रॉन चाहिए, तू मुझे बस इलेक्ट्रॉन दे। तो साइटोक्रोम क्या करता है, वो सिर्फ इलेक्ट्रॉन लेता है। तो ये इलेक्ट्रॉन चला जाता है किसके पास, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास, ठीक। क्योंकि जो हाइड्रोजन दिया था पी क्यू एच टू ने साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स को, तो साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स ने सिर्फ इलेक्ट्रॉन लिया, क्योंकि हमें पता है हाइड्रोजन किससे बना होता है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन से। सिर्फ इलेक्ट्रॉन लिया और प्रोटॉन को नहीं लिया, तो प्रोटॉन कहाँ जाएगा, प्रोटॉन बेचारा मायूस, इसे फेंक दिया गया ल्यूमेन के अंदर। ल्यूमेन के अंदर इसको डिस्पोज कर दिया, फेंक दिया, बोला जा तो ल्यूमेन में जा। तो देखिए अब इलेक्ट्रॉन गया है साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास, ठीक है, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास हमारा इलेक्ट्रॉन आ गया। प्रोटॉन जो था हमारा स्ट्रोमा से आ गया ल्यूमेन में, ठीक। अब इस प्रोटॉन की कहानी की चर्चा तो हम थोड़ी देर बात करेंगे, पहले देख लेते हैं कि इस इलेक्ट्रॉन के साथ क्या हुआ जो साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास गया। साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास जब भी इलेक्ट्रॉन जाता है तो साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स इस इलेक्ट्रॉन को आगे भेज देता है प्लास्टोसाइनिन के पास, पीसी प्लास्टोसाइनिन, पीक्यू क्या था, प्लास्टोक्विनॉन, प्लास्टोसाइनिन। प्लास्टोसाइनिन क्या करता है, आगे इस इलेक्ट्रॉन को फिर पी एस वन के पास भेज देता है। तो अरे देखो ना भैया, पी एस वन के इलेक्ट्रॉन का कमी को पूरा कर दिया गया। पी एस वन से जो इलेक्ट्रॉन निकला वही इलेक्ट्रॉन पी एस वन के पास फिर आ गया, कमी पूरा हो गया। कमी हुआ ही कहाँ, पहले तो देखो इलेक्ट्रॉन निकला निकला और घूम फिर के फिर इसी के पास आ गया, थोड़े समय के लिए कमी हुआ था, फिर इसी के पास इसका इलेक्ट्रॉन आ गया। तो पी एस वन से इलेक्ट्रॉन निकला और पी एस वन के पास ही आ गया, यानी कि जहां से इलेक्ट्रॉन निकला है क्या इलेक्ट्रॉन वही वापस गया है? गया है। तो हम इसीलिए इसे कहेंगे ये एक साइक्लिक प्रोसेस है, साइक्लिक प्रोसेस है। नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में हम देखते थे जब पी एस वन से इलेक्ट्रॉन निकलता था तो वो एन ए डी पी के पास चला जाता था, नॉन साइक्लिक में वापस नहीं आता था। तो पी एस वन के इलेक्ट्रॉन के कमी को पी एस टू पूरा करता था, पी एस टू का इलेक्ट्रॉन चला जाता था पी एस वन के पास, और पी एस टू के इलेक्ट्रॉन की कमी को वाटर का ब्रेकडाउन पूरा करता था, यानी कि इलेक्ट्रॉन जहां से निकलता था वहां वापस जाता ही नहीं था। लेकिन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन ये एक साइक्लिक प्रोसेस है, साइक्लिक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, जहां से इलेक्ट्रॉन निकला क्या घूम फिर कर वहीं वापस आया? आया, जरूर आया। चलिए, तो साइक्लिक क्यों समझ गए हम लोग, फोटोफॉस्फोराइलेशन क्यों ये भी अभी समझेंगे इस प्रोटॉन के द्वारा। देखिए ये जो प्रोटॉन, ये प्रोटॉन कब आया ल्यूमेन में? जब ये पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम चला, जब लाइट गिरा पी एस वन के ऊपर, राइट, ठीक, तब ये प्रोटॉन अंदर आया, ठीक। ये प्रोटॉन, अब आपको पता है स्ट्रोमा में प्रोटॉन कम हो गया, ल्यूमेन में प्रोटॉन बढ़ गया, ठीक है, प्रोटॉन आ गया। तो इससे क्या होता है, एक प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप होता है गाइस, प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप होता है।
अब देखिए मैंने आपको एक चीज़ अच्छे से शानदार तरीके से बताया था कि इस जगत में, इस दुनिया में, इस संसार में जितने भी आयन बोलो, गैस बोलो, मॉलिक्यूल्स बोलो, वो सब इक्विलिब्रियम में जाना चाहते हैं, बैलेंस्ड होना चाहते हैं। तो प्रोटॉन ल्यूमेन में ज़्यादा है, स्ट्रोमा में कम हो गया, तो ये प्रोटॉन वापस से बाहर जाने की कोशिश करेगा इक्विलिब्रियम में, राइट। इस बेचारों को तो ज़बरदस्ती बुला ली, बुला ले, बुला लाया, मतलब पीक्यू ने क्या किया, पीक्यू, पीक्यू के पास इलेक्ट्रॉन आया, उसने क्या किया, बोला कि भाई आजा प्रोटॉन, तू आजा आजा, <laughs> क्योंकि पीक्यू जो होता है ये हाइड्रोजन कैरियर होता है, इसके पास इलेक्ट्रॉन तो था, प्रोटॉन मिल गया तो इसने पूरा का पूरा हाइड्रोजन बना लिया, राइट। तो अब ये बेचारा ये तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में ऐसे ही पिसा गया बीच में, ये आ गया ल्यूमेन में। लेकिन इसके पिसाने का एक कारण है, हाइड्रोजन, ये जो प्रोटॉन है हमारा, ये जो प्रोटॉन है ये फालतू में पिसा गया, पर इसका पिसाने के पीछे एक कारण है, वो ये है कि देखिए ये प्रोटॉन है, ठीक, ये जैसे ही आया ना प्रोटॉन ग्रेडियंट बना, तो अब बाहर की तरफ ये जाएगा, इक्विलिब्रियम में जाना, जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि जबरदस्ती से ले आए थे ना, तो ये वापस वहीं जाने की कोशिश करेगा, ठीक। तो ये अब जाएगा बाहर, कैसे जाएगा, यहाँ काम आते हैं, याद करो एफ नॉट और एफ वन प्रोटीन, या एफ नॉट या एफ वन पार्टिकल बोल लो। ये जो प्रोटॉन है, नॉन Cyclic Photophosphorylation में भी यही चीज समझाया था मैंने तुम्हें, याद करो। ये जो प्रोटॉन है ये जाता है घूमते फिरते एफ नॉट से बाहर निकल जाता है। जैसे ये प्रोटॉन एफ नॉट से बाहर निकलता है, ये एफ नॉट के बगल में कौन है, एफ वन है। एफ वन को भनक लगता है कि यार प्रोटॉन निकला है अभी एफ नॉट के तरफ से, तो चलो मैं एक्टिवेट हो जाता हूँ। तो ये जो एफ वन होता है ये क्या करता है, ये एटीपी का फॉर्मेशन कर देता है। एफ वन को हम एटीपी सिंथेटेज भी कहते हैं। जैसे ये प्रोटॉन निकला एफ, एफ नॉट से, ये जो हमारा एफ वन है जिसे हम एटीपी सिंथेटेज भी कहते हैं, ये एटीपी का फॉर्मेशन कर देता है। तो ये एफ वन जो है, एटीपी का फॉर्मेशन कहाँ होता है, एफ वन पे होता है, एफ वन पे होता है, ठीक है। होता क्या है, एडीपी के साथ एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट आके जुड़ता है और हमें एटीपी मिल जाता है। इसी को हम कहते हैं, इस प्रोसेस को हम कहते हैं फोटोफॉस्फोराइलेशन। फॉस्फोराइलेशन क्या होता है, एडिशन ऑफ फॉस्फेट। क्या यहाँ पे एडिशन ऑफ फॉस्फेट हुआ है? हुआ है। देखो ये इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जाके एडीपी के साथ जुड़ा तभी तो एटीपी बना, फॉस्फोराइ-, फॉस्फोराइलेशन हुआ। फोटोफॉस्फोराइलेशन क्यों कहा हमने? अरे भैया, अरे ये क्या हो गया, फालतू में जूम हो गया, रुको। अरे भैया हमने फोटोफॉस्फोराइलेशन इसलिए कहा क्योंकि जब फोटो, जब लाइट गिरा पी एस वन के ऊपर, तब ये पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम चला, जिसके कारण ये प्रोटॉन बेचारा बीच में पिसा के अंदर आ गया, और जब ये प्रोटॉन निकला तब एफ वन को भनक लगा और एफ वन ने बना डाला क्या, एटीपी। तो ये सब लाइट के वजह से ही तो हुआ है, लाइट का ही तो किया कराया है, इसीलिए फोटोफॉस्फोराइलेशन। Cyclic Photophosphorylation क्यों? क्योंकि ये जो पूरा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम आपने देखा यहाँ पे, ये जो पूरा इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट हुआ है वो साइक्लिक हुआ है, जिसके कारण से क्या हुआ, एटीपी बना, इसीलिए Cyclic Photophosphorylation.
I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट हो बेझिझक कमेंट सेक्शन में पूछ लो, ठीक है। मेरे से क्या ही डरना, मेरे से क्या ही घबराना, राइट। तो आराम से बेझिझक कोई भी डाउट हो पूछ लो। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, थोड़ा बहुत और Cyclic Photophosphorylation के बारे में कुछ बातें हैं वो जान लेंगे तो और अच्छे से सारी चीज़ें हमारे दिमाग में क्लियर हो जाएंगी। चलो moving on to the next slide. अच्छा, कुछ और चीज़ों आ, कुछ और चीज़ है जो मुझे पढ़ाना है तुम्हें Cyclic Photophosphorylation के बारे में, लेकिन उससे पहले ये चीज़ देख लो ताकि जब तुम एनसीईआरटी में ये फिगर देखो ना तो घबरा मत जाना कि अरे भैया Harishu ने तो Cyclic Photophosphorylation कुछ अलग ही तरीके से बना के समझाया था, थाइलोकॉइड मेम्ब्रेन था वगैरह वगैरह, ल्यूमेन था, स्ट्रोमा था, अभी जो मैंने आपको समझाया एनसीईआरटी का फिगर में ये कहा है। तो एनसीईआरटी का फिगर में बहुत सिंप्लीफाई करके एनसीईआरटी ने मेंशन किया है। क्या किया है, ये हमारा क्या है, PS1 है, PS1, PS1 का रिएक्शन सेंटर आपको पता है 700 होता है, P700, right. तो इसी से आप समझ जाओ PS1 है, यहाँ लिख लिख भी दिया देखो PS1, और ऊपर PS1 का इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है, FES। तो जैसी लाइट गिरा, राइट, लाइट गिरा तो यहाँ से प्रोटॉन निकला, FES के पास गया, और ये प्रोटॉन फिर कहाँ एंटर किया, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में, यानी कि वही साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स से होते हुए, फिर प्लास्टोक्विनॉन से होते हुए, फिर आ, फिर साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के पास गया, फिर प्लास्टोसाइनिन के पास गया और वापस घूम फिर के PS1 के पास ही आ गया। तो इसको बड़े सिंपल वे में एनसीईआरटी ने इस फिगर में समझा दिया है। एनसीईआरटी पेज नंबर 213, गलती से मैंने सिर्फ यहाँ 13 लिख दिया, 213 में आपको ये फिगर मिल जाएगा। और जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम चला था तो याद करो बेमतलब बीच में प्रोटॉन हमारा पिसा गया था, और ये प्रोटॉन के पिसाने के वजह से ही तो भैया यहाँ पे एटीपी बन गया। जब ल्यूमन के अंदर आया हमारा प्रोटॉन और जब वो स्ट्रोमा में वापस गया एफ नॉट एफ वन से, तो एफ नॉट को भनक लगा, एफ नॉट ने कर दिया कांड, क्या कर दिया, एटीपी बना डाला, ठीक। तो ये फिगर आप आराम से समझ जाओगे। अब एक बार फिर भी मैंने आपको दिखा दिया तो अब आपको आसानी होगी। ओके, चलो अब कुछ और थोड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं Cyclic Photophosphorylation के बारे में, वो जान लेते हैं। तो moving on to the next slide. अच्छा, मैकेनिज्म ऑफ photosynthesis की बात करते हैं आप, ठीक है। लेकिन इससे पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूं, मैंने आपको क्या कहा था, मैंने आपको कहा, ये शायद एक डाउट है जो आप बहुतों के दिमाग में ये चीज़ आ सकता है, पर मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। मैं जब Cyclic Photophosphorylation पढ़ाया था तो मैंने आपको एक बात कहा था कि क्लोरोप्लास्ट में ग्रेना पार्ट में कुछ कुछ थाइलाकॉइड होते हैं जिसमें PS1 PS2 दोनों प्रेजेंट होता है। तो ऐसे केस में क्या होगा, नॉन Cyclic Photophosphorylation होगा, राइट। लेकिन कुछ कुछ थाइलाकॉइड होते हैं जिनमें सिर्फ PS1 होता है, तो उसमें Cyclic Photophosphorylation होगा, राइट। समझे बात को?
अब जाहिर सी बात है बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं आप लोग, आपके दिमाग में ये डाउट ज़रूर आएगा कि क्या हरीशु कुछ थाइलाकॉइड ऐसे है जिनमें सिर्फ पी एस टू ही होता है। मतलब तुमने कहा कि कुछ थाइलाकॉइड ऐसे हैं जिसमें P S one P S two दोनों फोटो सिस्टम है तो उसमें नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन हो रहा है, और कुछ थाइलाकॉइड ऐसे हैं जिसमें सिर्फ पी एस वन है तो उसमें साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन हो रहा है। पर क्या हरीशु कुछ थाइलाकॉइड ऐसे हैं जिसमें सिर्फ पी एस टू होता है? नहीं, ऐसा कोई थाइलाकॉइड नहीं है, और होगा भी तो आप ध्यान मत दो, ठीक है, आपको ध्यान भी नहीं देना है। ऐसे तो होता नहीं है जहाँ तक as as far as my knowledge goes, जो कि ज़्यादा फार नहीं जाता है, <laughs> ठीक है। तो as far as my knowledge goes I don't think there is any thylakoid जिसमें पी एस टू सिर्फ होता है। तो आपको ऐसा थाइलाकॉइड नेचर में मिल जाएगा जिसमें P S one P S two photosystem दोनों होता है, तब नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन चलेगा। और नेचर में कुछ थाइलाकॉइड आपको ऐसे मिल जाएंगे, यानी कि क्लोरोप्लास्ट में नेचर में कुछ थाइलाकॉइड आपको ऐसे मिल जाएंगे जिसमें सिर्फ पी एस वन होता है, जिसमें साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन चलता है। क्या कुछ थाइलाकॉइड होता है जिसमें सिर्फ पी एस टू फोटोसिस्टम है? नहीं, ठीक। चलो अब मैकेनिज्म ऑफ photosynthesis, ये मैंने बहुत बार आपको पढ़ा के रखा है कि photosynthesis होने के लिए लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन काम में आता है, दो तरह का रिएक्शन चलता है तभी पूरा फोटोफॉस्फोराइलेशन कंप्लीट होता है। देखिए पहले तो बात करते हैं लाइट रिएक्शन की। लाइट रिएक्शन में हमने क्या-क्या पढ़ा? दो चीजें पढ़ी, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, ठीक है। अभी तक तो हम जितने भी पढ़ते आ रहे हैं ना, सब रिवीजन रख रहे हो ना, रिवीजन कर रहे हो ना, मतलब लाइक दिमाग में रखना सब कुछ, ठीक है। लाइट रिएक्शन में हमने नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन पढ़ा और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन पढ़ा। याद करो P S one P S two होता है नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में, और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में सिर्फ पी एस वन होता है। और जब लाइट गिरता है तभी जो फोटो सिस्टम है वो अपना काम करना शुरू करते हैं। तो लाइट रिएक्शन में हम साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन पढ़ते हैं, यानी कि cyclic electron transport system and non cyclic electron transport system पढ़ते हैं। अब देखिए नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन का जो प्रोडक्ट होता है, हमने कहा ऑक्सीजन होता है, जो कि बाय प्रोडक्ट होता है एटमॉस्फेयर में चला जाता है, और साथ ही साथ N A D P H two बना था और ए टी पी बना था। साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन तो अभी हमने पढ़ा, जिसमें हमने देखा क्या बना है, सिर्फ ए टी पी। अभी आपने पढ़ा ना, कुछ और बना, सिर्फ ए टी पी बना है। नॉन साइक्लिक में तो O2 बन रहा था क्योंकि वाटर का ब्रेकडाउन हो रहा था। साइक्लिक में तो वाटर का ब्रेकडाउन हमने कहीं पे पढ़ा ही नहीं, तो सिर्फ एटीपी बना है। नॉन साइक्लिक में NADPH2 बन रहा था क्योंकि PS1 से इलेक्ट्रॉन चला जा रहा था NADP plus के पास, फेरोडॉक्सिन NADP reductase help कर रहा था नॉन Cyclic Photophosphorylation में, तो NADPH2 बन रहा था। लेकिन Cyclic Photophosphorylation में तो फेरोडॉक्सिन NADP reductase यानी कि FNR होता ही नहीं है। जहाँ पे Cyclic Photophosphorylation चलता है, जब एक I mean ऐसे थाइलाकॉइड में, ऐसे थाइलाकॉइड में जिसमें साइक्लिक सिर्फ PS1 है, ऐसे थाइलाकॉइड जिसमें सिर्फ PS1 है, ठीक है, I repeat, ऐसे थाइलाकॉइड जिसमें सिर्फ PS1 है उसमें Cyclic Photophosphorylation चलेगा, और वैसे थाइलाकॉइड में FNR होते ही नहीं है, तो NADPH2 भी नहीं बन पाता है, राइट। ऐसे थाइलाकॉइड जिसमें सिर्फ PS1 है, ऑलराइट। तो हमें सिर्फ ATP मिलता है Cyclic Photophosphorylation का एंड प्रोडक्ट। अब देखिए, मैंने आपको कहा था लाइट रिएक्शन का जो प्रोडक्ट होता है, लाइट रिएक्शन का जो प्रोडक्ट होता है वो आगे डार्क रिएक्शन में काम आता है। डार्क रिएक्शन क्या करता है, ग्लूकोज बनाता है। डार्क रिएक्शन के टाइम ग्लूकोज बनता है जो कि फूड है, और ये ग्लूकोज C six H twelve O six बनता है ग्लूकोज के फॉर्म में, प्लांट स्टोर करता है स्टार्च के फॉर्म में, ये भी आपको पता है। तो डार्क रिएक्शन के टाइम ग्लूकोज बनता है। डार्क रिएक्शन कैसे होता है, देखो डार्क रिएक्शन में काम आता है कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि हमारा जो प्लांट है वो एटमॉस्फेयर से ले लेता है, और डार्क रिएक्शन में काम आता है लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट यानी कि NADPH2, ATP और, और भी ATP। तो देखो डार्क रिएक्शन में NADPH2 और ATP तो नॉन Cyclic Photophosphorylation से मिल गया, साथ ही साथ थोड़ा और ज़्यादा ATP मिल गया कहाँ से, Cyclic Photophosphorylation से। ओके, अब यहाँ पे ध्यान से सुनो जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है, कि Cyclic Photophosphorylation क्यों चल रहा है जबकि नॉन Cyclic Photophosphorylation से NADPH2 और ATP मिल जा रहा है, तो और ATP की क्यों ज़रूरत है, क्यों डार्क रिएक्शन में और ATP आ रहा है थ्रू Cyclic Photophosphorylation. ये चीज़ को समझो। देखो जब मैं आपको डार्क रिएक्शन पढ़ाऊंगा ना तब मैं आपको एक चीज़ बोलूंगा, अभी तक पढ़ाया नहीं हूँ, जब पढ़ाऊंगा तब बोलूंगा, लेकिन अभी थोड़ा उसके बारे में समझा देता हूँ ताकि आपका ये जो कन्फ्यूजन है कि बेफालतू में Cyclic Photophosphorylation क्यों चला जब ATP तो नॉन Cyclic Photophosphorylation से भी मिल ही जा रहा था डार्क रिएक्शन में, डार्क रिएक्शन को चलाने के लिए। तो देखो एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को बनाने के लिए 12 NADPH2 और 18 ATP molecule लगते हैं, वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज को बनाने के लिए 12 NADPH2 और 18 ATP का काम आता है। तो देखो NADPH2 और ATP तो हमें नॉन Cyclic Photophosphorylation से भी मिल जाता है, ठीक है, तो NADPH2 और ATP हमें मिल गया, लेकिन आप देखो ATP का अमाउंट ज़्यादा है, ज़्यादा ATP की रिक्वायरमेंट होती है, 18 मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी। तो NADPH2 का जो 12 मॉलिक्यूल है इसका रिक्वायरमेंट तो हमें नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन से ही पूरा हो जाता है, लेकिन नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन ना डार्क रिएक्शन के लिए एटीपी के रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर पाता है। इसीलिए क्योंकि देखो 18 मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी, बहुत ज़्यादा एटीपी की ज़रूरत है, तो इसीलिए साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन चलता है। और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन क्या करता है, और ज़्यादा एटीपी बनाता है, इसीलिए यही एटी और यही एटीपी वापस डार्क रिएक्शन में काम आता है। तो डार्क रिएक्शन में ग्लूकोज बनता है एंड ये जो डार्क रिएक्शन है ये स्मूथली चले, इफिशियंटली चले, कुछ भी हैंग वैंग ना हो। जैसे एरर हो जाता है ना, हैंग हो जाता है हमारा सेलफोन, कुछ भी रिक्वायरमेंट अगर कम होता है, आपने अगर अपने फ़ोन को अपडेट नहीं किया अच्छे से, कुछ जो अपडेट है इंस्टॉल नहीं किया तो फ़ोन हैंग करने लगता है। तो इसी तरीके से आपके फ़ोन में मतलब तो आपके फ़ोन में अपडेट आता रहता है ना, और आप अपडेट को इंस्टॉल करते रहते हो, तो इसी तरीके से डार्क रिएक्शन में NADPH2 और एटीपी का एटीपी को देने का काम तो नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन कर ही देता है लाइट रिएक्शन का, लेकिन कुछ ज़्यादा एटीपी की ज़रूरत होती है तो साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन भी चलता है। क्यों? क्योंकि जब डार्क रिएक्शन के टाइम ग्लूकोज बने तो किसी चीज़ की कमी ना हो, कोई एरर ना आए, हैंग ना हो, ये रिएक्शन रुक ना जाए, हैंग, ठीक है। इसीलिए इफिशियंटली चले photosynthesis का प्रोसेस, तो साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन भी काम आता है ज़्यादा एटीपी प्रोवाइड करने में। ओके, चलो तो आपको अब आपको समझ में आ गया होगा कि साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन क्यों चला जब नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन से काम हो ही जा रहा था। ओके, तो लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन, ये दोनों ज़रूरी है photosynthesis के लिए। चलो तो आप समझ गए होंगे मैकेनिज्म ऑफ photosynthesis, ठीक है। पूरा नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन अब क्लियर हो गया होगा, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन भी क्लियर हो गया होगा। चलो तो अब सब कुछ जब दोनों चीज़ क्लियर हो ही गया है तो ये लेक्चर को यहीं करते हैं समाप्त। मिलेंगे आपसे अगले लेक्चर में।